जोहार, नोआ the SOREN SHOW रे सनामी अतंग दरामे पिया और तिहिन नोआ SOREN SHOW रे मरांग पेड़ा लेकाते मेनाया Dayamani Barla। Dayamani Barla ओकोया ᱧᱩᱛᱩᱢ दो कोयल कारो परियोजना रिया आंदोलन, नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज और उनका लेकागी आयमा लेकान विस्थापन रिया आंदोलन खने जुड़वे तहें लेना। नोआ रिया क्रेडिट हों नुए ᱧᱟम एदा जे नुई कखान ते तिनक होड़ा उड़ा उजड़ खन बचनाव। तिहिन संगे मेनाया दिला उनिया व्यक्तिगत पहलू, जीवन रे पहलू, राजनीतिक पहलू, सामाजिक पहलू सानाम बारे ते नोआ SOREN SHOW रे बन बडाया और बन आंजोमा उनिया मने रे चेक को कथा दपाल मेना। आपका the SOREN SHOW में स्वागत है। अ, दयामनी जी, शुरुआत हम लोग अपने, अ, जीवन के संघर्षों से ही करते हैं। आपकी संघर्ष की कहानी हम आपकी जुबानी सुनना चाहेंगे।
हाँ। <laughs> हाँ, संघर्ष आज मुझको लगता है जब संघर्ष की बात करते हैं आ, तो संघर्ष तो बचपन से लेके आज तक चल रहा है। और मुझको लगता है कि आज मैं अपने बचपन को घूम के देखती हूँ, तब मुझको लगता है कि अगर उस दिन जो कष्ट मुझको नहीं होता, हमारे परिवार के साथ जो घटना जमीन लूटने का नहीं होता, हमारे माँ-बाप को जो अनपढ़ थे, अ, अंगुली का निशाना ठेपा उपा लगा के सादा कागज में संभ्रांत लोग अगर जमीन नहीं लूटे रहते आ, तो हमारा परिवार नहीं टूटता, हमारा परिवार नहीं
बेघर नहीं होते।
बेघर होता। और बेघर होने के बाद जो जिंदगी मैंने जिया है, वो जिंदगी अगर नहीं जीते तो शायद आज मैं आप लोगों के बीच में नहीं होती और Jharkhand के बारे भी शायद नहीं समझ पाती, देश दुनिया के बारे में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, समाज क्या है, राजनीति क्या है, आ, ये समझ में नहीं आती। तो आज मुझको लगता है कि वो घटना ही मुझको मतलब यहाँ तक लेके आया है। और उस संघर्ष को उस समय के लिए बहुत पेनफुल था। असली के तीन बहनों, तीन भाइयों में एक छोटी बहन होने के नाते आ, जब घर बिखर गया, जमीन सारा चीज चला गया, तो एक माँ, माँ अपने गांव से रांची शहर चली आती है। यहाँ पर पीपी कंपाउंड में यहाँ पर बर्तन धोने का काम करती है, नौकरानी के काम करती है। और मिझला वाला भाई जो गांव में नाइन्थ क्लास तक का पढ़ाई कर रहा था, वो भाई स्कूल छोड़ने के बाद यहाँ रांची शहर में कुली का काम करता है। सबसे बड़ा भाई गांव में ही दूसरों के यहाँ मवेशी चराने का काम करता है। और जो हमारा पिताजी वो हमारे गांव से करीब 15-20 किलोमीटर दूर दूसरे गांव में किसानों के घर में हल चलाने का काम करता है। तब हम लोग बिना माँ बाप से, बिना गार्जियन से, मैं और मुझसे बड़ा भाई केवल घर में रहना और फिर अपने लिए रोटी का व्यवस्था करना, खेत में काम करना, स्कूल जाना, लाहकरन चुन के अपना पेन पेंसिल जुगाड़ करना, लभ्य एक ही बिल्कुल ही उस समय के लिए कष्टदायक था। लेकिन चौथा क्लास में हमारे माँ बाप, हमारा परिवार बिखरने के बाद मैं छठा, चौथा क्लास, पाँचवा क्लास, छठा क्लास, सातवां, आठवां क्लास तक पूरी तरह से जो ज़मीन के साथ मैंने लड़ते रहे, पेड़ पौधों के साथ लड़ते रहे, वो मुझको खिलाते रहे। एक एक किसानों के खेत में मैं कादों के साथ लड़ते रही। आ, इस तरह करके मैं आठवां क्लास पास करने के बाद जब मैं रांची शहर आई, रांची शहर में पीपी कंपाउंड में यहाँ सुजाता चौक के पास पुलिस से टीओपी था, उस टीओपी में बर्तन धोना, उनका जो रात का बचा हुआ खाना मेरे लिए स्कूल जाने के पहले का भोजन बनना, संत मार्गरेट हाई स्कूल में पढ़ाई करना, वहाँ से लौटने के बाद फिर पुलिस टीओपी में काम करना, और उसके साथ ही क्लास जब मैंने नौवीं क्लास में बढ़ गई, नौवीं क्लास में बढ़ने के बाद जब मुझको लगा कि नहीं यहाँ खा यहाँ से केवल नहीं हो सकता है, अपना खर्च बढ़ रहा है, तब दर्जनों यहाँ पर पंजाबी परिवार के घर में बर्तन धोने का काम करना, बंगाली परिवार के घर में बर्तन धोने का काम करना, और फिर मतलब स्कूल कंटिन्यू रखना, आ, मेरे लिए एक अलग दुनिया था। लेकिन उस अलग दुनिया में भी आ, मैं आ, अपने को रचने बसने का कोशिश की। और मैंने मैट्रिक पास की संत मार्गरेट हाई स्कूल से। संत मार्गरेट हाई स्कूल पास करने के बाद फिर मेरे दुनिया में फिर बदलाव आने लगा कि नहीं, अब मैं बड़ी हो गई हूँ, मैट्रिक पास कर ली हूँ। गोस्सनर कॉलेज में मैं इंटर ज्वाइन की। उसके बाद से मुझको लगा कि मैं अब बड़ी हो गई हूँ, अब मुझको बच्चों को पढ़ाना चाहिए। ट्यूशन पढ़ाने लगी। ट्यूशन पढ़ाने के साथ साथ कॉलेज में अपना पढ़ाई को जारी रखना, फिर उसके साथ ही जो लंबी छुट्टियां हैं उसमें रेजा का काम करना, साबुन फैक्ट्री में काम करना, और उसके साथ अपना मतलब वो आगे की पढ़ाई जारी रखना आ, मेरे लिए बिल्कुल से एक नया था। लेकिन आ, मेरे लाइफ में मैंने जो अनुभव किया, जितना भी मैं नया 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 अपने लाइफ के लिए लाइफ के लिए संघर्ष करते, एक लड़की होने के नाते और एक गरीब घर के लड़की होने के नाते, जिन लड़कियों का पलायन का दर्द की बात करते हैं, जिस लड़कियों का जिस तरह से आ, क्या बोलते हैं शोषण की बात करते हैं, मैंने तमाम चीज़ों को झेलते हुए आगे पार किया। तब आज की तारीख में मैं मानती हूँ, लोग मुझको पूछते हैं कि आपने बचपन कैसे बिताया, तो मेरा बचपन और मेरा संघर्ष और मेरा एक एक कदम मेरे लिए रोल मॉडल था, जो मुझको पढ़ाने का काम किया, जो मुझको अपने लाइफ में संघर्ष को कैसे आगे हम संघर्ष को आगे बढ़ाएंगे, अपना कदम आगे बढ़ाएंगे, एक एक कदम ने मुझे सिखाया। और मैं आज आज समाज, राजनीति और तमाम चीज़ों के की बात करने लगती हूँ तो मेरा बचपन ना आ, एक तरफ से मैं देखती हूँ तो को मेरा रोल मॉडल था।
आपने ज़िंदगी से भी सीखा, संघर्ष से भी सीखा और स्कूल के किताबों से भी सीखा। जिस जगह हम बैठे हैं यहाँ आपकी माँ सब्जियाँ बेचा करती थी। क्या लगता है कि आ, आज जब उन पुराने दिनों को याद करते हैं, आ, उन पुराने वक्त को याद करते हैं, तो वो वक्त कितना आपके लिए एक शिक्षक की भूमिका, एक टीचर की भूमिका निभाया, एक Dayamani Barla को, Dayamani Barla, जिस Dayamani Barla को आज पूरी दुनिया जानती है, उस Dayamani Barla को निखारने में उस वक्त ने कितनी बड़ी भूमिका निभाई?
भूमिका बहुत बड़ी भूमिका निभाई। मैं पहले ही बोली कि अगर वो घटना, वो तमाम चीज़ें मैं नहीं देखती तो आज Dayamani Dayamani नहीं होती। असली मैं ये बात कह रही हूँ कि आज किताबों में लिखी चीज़ें एक सीमित दायरे में होती हैं, लेकिन अपने समाज के इर्द गिर्द में क्या घटना घट रही है, आपका समाज कहाँ पे है, वो सबसे बड़ा टीचर होता है। और देश दुनिया में क्या चीज़ चल रहा है, कैसे चल रहा है, देश कैसे चल रहा है, राज कैसे चल रहा है, वो भी सबसे बड़ा शिक्षक होता है। और उसको अगर आप अपने इर्द गिर्द में आप घूमने नहीं सीखे तो आज की तारीख में मैं ये मानती हूँ कि हम ने एम कॉम कर लें, मास्टर डिग्री कर लें, सारा चीज़ कर लें, लेकिन वो अच्छा मतलब शिक्षक नहीं हो सकता है। समाज को समझने वाला अच्छा जो क्या बोलते हैं उसको नेता की बात बोलेंगे तो नेता नहीं बन सकता है। नेता का मतलब होता है सफ़ेद कुर्ता, सफ़ेद कपड़ा पहनना, धारण करना केवल नेता वो नेता नहीं कहा जाता है। या तो चुनावों में जाना और चुनाव जीत के पाँच साल तक आप कुर्सी में बैठना, वो नेता नहीं कहलाता है। लेकिन अच्छा अगुआ
जिसने, जिसके पास जीवन का अनुभव ना हो, संघर्ष का अनुभव ना हो, एक फैशन हो गया है आजकल आंदोलनकारी बनना भी या आंदोलन भी एक फैशन का पार्ट बन गया है, जबकि उनका आंदोलन से, जिन मुद्दों से वो आंदोलन करते हैं उन मुद्दों से उनका कोई सरोकार नहीं होता या उन मुद्दों को, को कभी उन्होंने जिया ही नहीं है, उस वक्त को, उस दौर को कभी जिया ही नहीं है।
बिल्कुल।
एक छोटा सा ब्रेक का वक्त हुआ है, जरा ब्रेक ले लेते हैं, फिर हम आपसे बातचीत जारी रखते हैं। तो उन्होंने औक्ते हुई कना नसेना ब्रेक रिया, ब्रेक रे बोलता भी। ब्रेक टाइम तंद्रा प्यार आपे पे जल कना the SOREN SHOW आना the SOREN SHOW रे तिहिन मनाया Jharkhand रन मड़ंग लड़ैया आंदोलनकारी Dayamani Barla। उनिया व्यक्तिगत जीवन रिया, व्यक्तिगत जीवन संघर्ष रिया कहानी बुना जो मैं कान था कहानी दबो सरी कहानी कथा बुना जो मैं कान था दिला लहा से बुन गालमराव लगी। कोयल कारो आंदोलन एक बड़ा टर्निंग पॉइंट था आपके लाइफ के लिए भी और बाकी संघर्ष के साथियों के लिए भी। उस आंदोलन से जुड़ी कुछ खास यादें बताइए।
आ, उन आंदोलन से जुड़ने के बहुत सारे मतलब क्षण हैं जिसको मैं एक नहीं कहती हूँ, लेकिन बहुत सारे पहलू हैं। आ, जो अपने लाइफ में जो मैंने सीखा उसे और आगे मतलब मुझको सिखलाया कि समाज, गांव, अपने भाषा, संस्कृति, जंगल, जमीन को बचाना है तो आपको किस तरह से लड़ाई लड़ना पड़ेगा अपने संसाधनों से, अपने डिसीजन लेने से और अपने ताकत के बल पे कैसे लोगों के बीच में आपको खड़ा होना पड़ेगा और लोगों के साथ किस तरह से आप मिल के समाज को बचाएंगे, राज को बचाएंगे और देश और समाज में जो आ रही जो परिस्थितियां हैं उनका विश्लेषण आप किस तरह से करेंगे और किस तरह से अपने जो अपने स्वार्थ की राजनीति से बाहर निकल के समाज को, जो हमारा आदिवासी समाज है, किसान समाज है, दलित समाज है, मूलवासी समाज है, पूरे समग्र समाज को किस तरह से आप जोड़ के रखेंगे और अपने समाज को किस तरह से बचाएंगे, ये मैंने कोयल कारो संघर्ष से मैंने सीखा। मैंने सीखा, वहाँ पढ़ा राजाओं से बहुत सारी चीज़ें सीखा, कोयल कारो आंदोलन के नेताओं से सीखा और दिन रात जो मुझको वहाँ पर उन लोगों ने जगह दिया और मुझको भी मतलब बहुत सारे बिंदुओं में डिसीजन लेने का जो मौका मिला, तो मैंने मैंने कोयल कारो आंदोलन से आ, इतनी सारी चीज़ें सीखी जो हमारे संस्मरण में का एक हिस्सा हो गए हैं, उसको एक शब्द में नहीं कहा जा सकता है।
बिल्कुल नहीं कहा जा सकता। कोयल और कारो नोआ बारिया गडा मेनाआ और नोआ गडा रेगे अड्डी मरांग बांध बेना कान तहना और ओना बांध बनाव लेनखान सैकड़ों आतु ओंडे खन को विस्थापित कोआ और ओना सफल आंदोलन तहें कना नुकुआ जीवन रिया ओका दो ओना पूरा ओना परियोजना गी रद्द ना कैंसिल ना उनका गी नेतरहाट फील्ड फायरिंग रिया रेंज रे को लड़ाई लेना। Jharkhand में आप लोग आंदोलन करते हैं, विस्थापन को लेकर के आंदोलन करते हैं, लगता है कि आप लोगों के आंदोलन में कामयाबी का कुछ प्रतिशत बढ़ा है?
आ, मुझको जहाँ तक याद है इतने सालों में 95 में मैं कोयल कारो आंदोलन में गई, उसके बाद आज तक का 2020 तक का जो मेरा अनुभव रहा, 2021 को कई कारणों से मैं शामिल नहीं कर रही हूँ, लेकिन 2020 तक का जो मेरा अपना अनुभव है वो अनुभव ये कहता है कि इतने सालों में आदिवासी और मूलवासी, दलित, किसान, मजदूर एकता इतना जबरदस्त था कि जो भी आंदोलन रहे Jharkhand में, जहां पर भाषा, संस्कृति, अपने इतिहास और अपने धरोहर की लड़ाई, जहां पर भी Jharkhand के जिस भी कोने में लड़ाई लड़ी गई, हर आंदोलन जीता हुआ है। राज बनने के बाद भी हम लोगों ने जीता है, कई आंदोलन जीता है। और वो आंदोलन जीतने के पीछे का जो कारण है, अब ये कारण है कि हम लोग धर्म, राजनीति और जाति और वर्ग से ऊपर उठ के हम लोगों ने आदिवासी, मूलवासी तमाम समुदाय की बात की। और हम लोगों ने यहाँ पर धर्म के नाम पर कभी भी ईसाई है, सरना है, हिंदू है, अल्पसंख्यक हैं, इसकी बात नहीं की। असली है कि जल, जंगल, जमीन और यहाँ का पर्यावरण की बात अगर हम करते हैं तो वो समग्रता में है। उसको हम टुकड़ों में बांट के हम धरती को नहीं बचा सकते हैं, जंगल नहीं बचा सकते हैं, हम मनुष्य सभ्यता को नहीं बचा सकते हैं, किसी चीज को भी बचा नहीं सकते हैं। तो हम लोगों का लड़ाई है समग्रता में लड़ाई, और ये समग्रता की लड़ाई ही है वो एक ताकत थी जो आज तक का जो जीत हासिल किया। लेकिन
अब वैसी लड़ाई नहीं होती है,
लेकिन अब ऐसी लड़ाई नहीं है, इसलिए कि आप जाति और धर्म के नाम पर राजनीति चल रही है। यहाँ पर जंगल को अलग के दृष्टिकोण से देखते हैं, जमीन अलग दृष्टिकोण से, यहाँ पर हिंदू अलग है, मुस्लिम अलग है, सरना अलग है, ईसाई अलग है। जो ताकतें चल रही हैं पूरे देश में वो समाज को खंड-खंड में बांटने का काम कर रहा है, तो इसीलिए बढ़ चुकी है।
बढ़ चुकी है।
इसीलिए मैंने ये बात कहा कि मैं 2021 को उस जीत के इसमें मैं इंक्लूड करके अलग करना चाहती हूँ, इसलिए कि आज तमाम चीज़ें बटी हुई हैं और तमाम बटी हुई जो ताकत है।
वो Jharkhand को क्या पता कितना बचा सकेगा। और Jharkhand के जो समग्रता, जिसको कि आदिवासी मूलवासी किसान की बात करते हैं, यहाँ पर सभी जाति समुदाय की बात करते हैं और तमाम माने भाषा भाषी की बात कर सकते हैं, क्या पता ये माने आगे कितना मजबूत के साथ ये लड़ाई जाएगा, ये प्रश्न चिन्ह है।
अब उम्मीद नहीं की जा सकती कि आगे ऐसी कोई संगठित और मजबूत लड़ाई लड़ी जाएगी। आप तो स्टील किंग से भी भिड़ गए थे। लक्ष्मी निवास मित्तल जो पूरी दुनिया में स्टील किंग के नाम से जाने जाते हैं, उनका यहाँ फैक्ट्री लगने वाला था। कर जी
एक उम्मीद है, एक उम्मीद है कि तीन किसान बिल जो पूरे देश में लड़ी जा रही थी, जिसको कारपोरेट के लिए लाया गया था, Jharkhand में भी हम लोगों ने लड़ा, हमने भी लड़ा, हमारा संगठन भी लड़ा। ये आज राजनीति लाभ ही सही, लेकिन सरकार को झुकना पड़ा है। सरकार झुकते हुए अपना राजनीतिक लाभ ही सही, उसको देखते हुए, अभी यूपी चुनाव है तो उसको देखते हुए उन्होंने किसान बिल को वापस लेना पड़ा। एक उम्मीद जगी है कि हम लोग अभी भी यहाँ पर लगातार कोशिश की, की, किए हैं। उन किसान आंदोलन में भी Jharkhand के यहाँ पर तमाम लोग हम लोग शामिल थे। अब फिर से हम लोग अभी भी लड़ाई लड़ रहे हैं नए सिरे से 2021 में। अब ये ख़त्म हो रहा है, लेकिन अभी भी हम लोग लगे हुए हैं तमाम जो जन आंदोलन है उनको एक करने का। यहाँ जितने भी राजनीतिक तरीके से लेफ्ट फ्रंट के जो साथी हैं वो लोग एक साथ 2021 में भी रहे हैं। अब मजबूरी उनको भी स्वीकार करना पड़ेगा, जो यहाँ की गठबंधन की सरकार है उनको भी हम लोगों के साथ खड़ा होना पड़ेगा, इसलिए कि एक उम्मीद के साथ उनको भी सत्ता में बैठाया गया है।
तो लेफ्ट खुद कमजोर हो गए, अब उनकी कमजोरी उन्हें एकजुट कर रही है।
नहीं, लेफ्ट लेफ्ट कमजोर कितना हुआ है ठीक है, लेकिन उनके जो वसूल हैं जिनको मैं आज तक देखी हूँ, लेफ्ट है राजनीतिक रूप में मतलब कमजोर हुआ है, लेकिन उनका जो वसूल है वो वसूल कमजोर नहीं हुआ है, ये मैं मानती हूँ। असली कि मेरा इतना लंबा समय से 21 सालों के साथ उनके लोगों के साथ है, हर मुद्दों के साथ, घर के आंगन का लूट, जमीन का लूट का सवाल हो या तो बड़ा लूट का सवाल हो, वो लोग जन आंदोलन के साथ साथ रहे हैं। और मैं
बिल्कुल, आंदोलन, आंदोलन का जज्बा उनका ज़रूर जिंदा है, ये अलग बात है। मैं लक्ष्मी निवास मित्तल की बात कर रहा था, आ, जो, जो इनकी बड़ी परियोजना लगने वाली थी अर्जुन मुंडा के मुख्यमंत्रित्व काल में जो 100 एमओयू हुआ था, वो एमओयू का सिलसिला अब भी चल रहा है।
एमओयू का सिलसिला चालू चल रहा है। देखिए, जो भी सत्ता में आएगा वो एमओयू करेगा, लेकिन मैं हमेशा बोलती हूँ कि चाहे राजनीतिक पार्टी में आप हैं या नहीं हैं, लेकिन समाज में और राज्य में सबसे मजबूत विपक्ष समाज होता है, और समाज जब गोलबंद होता है, जन आंदोलन जब गोलबंद होता है, तो एक तरफ विधानसभा में पक्ष और विपक्ष होते हैं, उनका विपक्ष होता है समाज की ताकत। और ये जो समाज की ताकत हमेशा से Jharkhand में मजबूत रही है, तो जो एमओयू 100 नहीं 104 एमओयू हुआ था, हम लोगों ने उतरने नहीं दिया, तो आज भी जितना भी एमओयू हो ले, लेकिन हम लोगों का गीत चलते रहेगा, हम लोग बोलते रहेंगे जब तक जिंदा हैं। बिरसा मुंडा के 146वें साल हो गए, सिद्धू कान्हू के मतलब 150 साल से पार हो गया, लेकिन आज भी सिद्धू कान्हू का आंदोलन, बिरसा मुंडा का आंदोलन और यहाँ पर जतरा टाना भगत का आंदोलन और सिंदरा बिंदरा का आंदोलन, मक्की मुंडा देवमणि मक्की मुंडा का आंदोलन और ये तेलंगा खड़िया का आंदोलन, वीर बुद्धू भगत का आंदोलन, आज विश्वनाथ ठाकुर का भी आंदोलन आज जिंदा है और जिंदा रहेगा। वो कभी कितनों साल रहेगा, लेकिन जिंदा आंदोलन को आप मार नहीं सकते हैं। कमजोर समय समय पर हो सकता है, लेकिन झुक नहीं सकता है। और ये प्रतिरोध की धरती है Jharkhand, और हम लोग उनके वारिस हैं। मुझको लोग मैनेज कर सकते हैं, लेकिन आने वाली पीढ़ी भी रियलाइज करेगी कि हम इस शहीदों के वंशज हैं। उठ खड़ा होगा और जितना भी एमओयू होगा उसको फेल्योर करते जाएगा।
एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। एमओयू की बात थोड़ी लंबी चलेगी, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। नोडे मिशन बोर्ड जीरो लेंगे एमओयू रिया चिदा जे चलावेन मोड़े बछर खन तुरुई बछर खन एमओयू रिया अड़ी मारांग सिलसिला एहब कना और नुआ एमओयू Jharkhand लगिद ते तिना भागी हुयुआ से तिना बड़ी हुयुआ नुआ रिया हो चर्चा हुयुग गया। ब्रेक तायम अताम दारा पिया Dayamani Barla तिहिन मारांग पेड़ा लेका तिहिन नोआ the SOREN SHOW रे इन संगे दुड़ुब ᱧᱟᱯᱟᱢ कना आर गालमराव हुयुग कान तहना एमओयू रिया। तिला ओना एमओयू यानी मेमोरी तिना स्ट्रॉन्ग आ Jharkhand रेन हड़ कोआ नुआ को थोड़ा नुई ठन को बन बड़ाया। एमओयू एमओयू की मेमोरी बड़ी स्ट्रांग है आपकी, आपने 104 बताया, मैं मैं मोटे तौर पर 100 बताया था। तो बहरहाल आ, ये एमओयू Jharkhand के विकास की नई परिपाटी, आ, नई कथा लिखने के लिए सरकारों की तरफ से लाती जाएगी या लाई गई है। ये Jharkhand की तस्वीर कितनी आ, सुधारेगा या कितनी खूबसूरत बनाएगा?
आ, ये तस्वीर है वो Jharkhand के आ, आ, क्या बोलते हैं, सुंदरता को बढ़ा नहीं सकता है। Jharkhand की जो सुंदरता है, Jharkhand की जो हरियाली है, उसको मरुभूमि में बदलेगा।
और जो हम लोग जैसे मेन पावर की बात करते हैं, Jharkhand के मेन पावर को कुछ समय के लिए एनर्जेटिक बना सकता है, वो ताकतवर बना सकता है, लेकिन वो लॉन्ग लाइफ नहीं होगा। जिसको हम लोग सस्टेन की बात करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं, वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के दिशा में वो एमओयू नहीं ले जा सकता है। इसलिए नहीं ले जा सकता है कि आप अगर सस्टेनेबल की ओर लेके जाता तो पूरे देश का विकास का हमको तस्वीर देखना चाहिए। और 2020 और 2021 में जो पेंडेमिक हुआ, इस पेंडेमिक में कोरोना पेंडेमिक, कोविड पेंडेमिक जो हुआ, उसमें हम लोगों को सीखना चाहिए। पूरे देश अगर मतलब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरह जाता तो आपका पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल करने वाला आपका सेंटर है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क का मैनहट्टन, वहाँ पर आप देखेंगे तो पूरा वर्ल्ड का आपका वहाँ पर पूंजीवाद का वहाँ पर गढ़ है। और वहाँ पर आपका एक भी मतलब, मतलब ऐसा हम लोगों की भारत की तरह छोटे लोग वहाँ पर आपको नहीं पाएंगे। लेकिन चीन से हवा चलती है, पूरे वर्ल्ड को साफ करते हुए हमारा हिंदुस्तान में, हमारा Jharkhand के सुदूर गांवों तक को भी साफ कर देती है सिर्फ एक पेंडेमिक। और जिनके पास मतलब अरबों रुपया जिनके पास था, उस पेंडेमिक महामारी में जिन जो भी कोरोना के में से चपेट में आए, अरबों रुपया दबा के वो बेड खोज रहे थे अस्पतालों में, पूरे भारत के साथ पूरे विश्व की बात मैं कर रही हूँ। लेकिन डेवलप से डेवलप कंट्री भी बेड नहीं मुहैया करा सका। ऑक्सीजन लेने के लिए अरबों रुपया लोग दबा के ऑक्सीजन सिलेंडर खोज रहे थे, लेकिन ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिला। और भारत की बात करेंगे तो जिस गंगा माँ को हम लोग नमन करते हैं, उस गंगा में भी लाश बहने लगा। तो आज जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो एमओयू, एमओयू आज देश को उस दिशा में लेके जा रहा है, राज्य को भी उसी दिशा में लेके जाएगा।
फिर विकास कैसे होगा दयामनी जी, फिर विकास कैसे होगा?
यहाँ पर जंगल विकास होगा।
यहाँ के युवा यूथ, अ, दूसरे स्टेट में, अ, रोजगार खोजने के लिए मजदूरी करने जाते हैं। अगर यहाँ, अ, फैक्ट्री वैक्ट्रियाँ खुल जाती तो यहीं पे काम कर लेते वो।
मैं कहाँ बोल रही हूँ विकास नहीं होगा, विकास होगा। Jharkhand का क्षेत्रफल 79,714 आपका लाख वर्ग मीटर है, उसमें आपका विकास का रोल, रोड मैप क्या है, कितना में आप इंडस्ट्री लगाएंगे, कितना आप में, कितना हेक्टेयर लैंड में आप एग्रीकल्चर करेंगे, कितना में आपका एजुकेशन हब बनेगा, कितना में आपका आईटी सेक्शन का हब बनेगा, कितना में आपका माइनिंग होगा, कितना में आपका पानी का जो वाटर बॉडीज है उसमें कितना में मतलब आपके Jharkhand की आपका सवा तीन करोड़ की जनता है, मैं साढ़े तीन करोड़ मानती हूँ, लेकिन ये साढ़े तीन करोड़ की जनता के लिए कितना हेक्टेयर जो जमीन होगा आपका भोजन के लिए आप सुरक्षा करेंगे, खाद्य सुरक्षा के लिए कितना के लिए ऑक्सीजन के लिए करेंगे, कितना के लिए आपका हेल्थ के लिए करेंगे, कितना के लिए एजुकेशन के लिए करेंगे। आपके पास रोड मैप होना चाहिए।
मतलब अगर ये
अगर आपके पास रोड मैप नहीं होगा तो कौन कहता है यहाँ का विकास नहीं हुआ। उत्तर Jharkhand चले जाइए, पूरा माइनिंग से पूरा उत्तर Jharkhand खत्म हो गया, पूरे उत्तर Jharkhand की नदियां खत्म हो गए, प्रदूषित हो गए, खत्म हो गया, सारा चीज खत्म हो गया, एग्रीकल्चर लैंड खत्म हो रहा है। कौन कहता है विकास नहीं हो रहा है? और पूरे Jharkhand में रोड का जाल बिछ गया है, किसने कहा नहीं हुआ? लेकिन आप यहाँ पर आपके पास रोड मैप नहीं है कि यहाँ के यूथ के लिए आप छोटा आप इंडस्ट्री खोलिए, यहाँ के जो वनोपज हैं, यहाँ के जो मतलब आपका धरती से उपलब्ध होने वाली जो नौकरियां हैं, यहाँ के लोगों को नौकरी मिले। छोटा छोटा आप जिसको कुटीर उद्योग बोलते हैं, कुटीर उद्योगों का आप हब बनाइए। आप यहाँ पर एजुकेशन आप बीर क्या बोलते हैं आपका एग्रीकल्चर हब बनाइए। कैसे यहाँ पर आप आपके बच्चे एग्रीकल्चर साइंटिस्ट होंगे, कैसे नौकरी नहीं मिलेगा? आपके पूरे वर्ल्ड को यहाँ से आपका मतलब मेन पावर का आप सप्लाई कीजिए।
एक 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 वक्त में दुनिया की, एशिया की सबसे बड़ी फैक्ट्रियां हमारे Jharkhand में बनी। एचईसी का एग्जांपल ले लीजिए या बोकारो का एग्जांपल ले लीजिए, टाटा का एग्जांपल ले लीजिए। क्या ये विकास की एक शुरुआत थी Jharkhand के लिए?
बिल्कुल विकास की शुरुआत थी। एचईसी हुआ आपका, मतलब बीएसएल हुआ, तब तमाम चीज़ें हैं जितना आपने गिनाया, वो आज़ादी के बाद पहला प्लांट था। आज एचईसी का क्या है, वो तो अपने मर रहा है। आज जहां पर आप एचईसी में पहला जो अपॉइंटमेंट हुआ था, पहला अपॉइंटमेंट हुआ था आपका बाईस हजार का। बाईस हजार में आज कितना एम्प्लॉई है?
बाईस सौ भी नहीं।
बाईस सौ भी नहीं है। तो आप कैसे कह रहे हैं कि नौकरी नहीं लगेगा? नौकरी लगेगा, लेकिन आपका रोड मैप, विकास का रोड मैप आपको तय करना पड़ेगा कि आप माने दूसरे जो आप निवेश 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 की बात करते हैं, बाहर के लोग पूंजी लगाएंगे, बाहर का टेक्नोलॉजी लगेगा, बाहर का मेन पावर लगेगा। अरे आपका जो अपना पूंजी है, छोटा पूंजी है, उससे छोटा उद्योग लगाइए ना, और अपने लोगों को, अपने युवाओं को आप ट्रेंड कीजिए, आप उनको इंजीनियर बनाइए और अपने उद्योग में आप उनको नौकरी लगाइए ना। ये बात तो आप नहीं करते हैं। निवेश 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 निवेश, सब अडानी अंबानी की तरह बड़े बड़े लोगों को केवल बुलाते हैं। मैं एक उदाहरण देती हूँ, अमेरिका में आपका मतलब बड़ा बड़ा खदान नहीं है, प्रदूषण करने वाली प-, खदान नहीं है, वहाँ पर वो आपका म-, उ-, पूरे देश को कंट्रोल करता है। छोटा छोटा बिल्डिंग में आईटी हब है, जहाँ पर आपका दिखे दिखबो नहीं करेगा, धुआं भी नहीं निकलेगा, बड़का बड़का आपका बिल्डिंग भी नहीं है, आपका म-, म-, पानी को भी प्रदूषित नहीं करता, लेकिन पूरा वर्ल्ड को संभाल के रखा है। हम भी कहते हैं कि इस तरह का ब-, काम यहाँ पर होना चाहिए। आप यहाँ पर Jharkhand में इतने सारा संसाधन है, सारा चीज़ है, जंगल है, जमीन है, नदी है, पहाड़ है, सारा यहाँ पर कोयला है, सारा मिनरल्स आपके पास है, लेकिन आप सिर्फ एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ से पूरा वर्ल्ड को आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं। वर्ल्ड को एक्सपोर्ट कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा? यहाँ तो कोयला का रॉयल्टी नहीं मिल रहा है, बॉक्साइट का रॉयल्टी नहीं मिल रहा है। तो मेरा ये कहना है कि सारा चीज़ आपके पास है, मेन पावर है आपके पास, आप एजुकेशन सिस्टम भी उस तरह से डेवलप कीजिए, आप एजुकेशन सिस्टम डेवलप कीजिए, आप सारा सिस्टम को आप डेवलप कीजिए, तो आपके बच्चों को यहीं पर नौकरी मिलेगा, सारा चीज आपको यहीं पर होगा।
अगर, अगर, अगर Dayamani Barla से पूछा जाए कि क्या, आ, किस तरह के विकास की, आ, रोड मैप होने चाहिए, तो क्या सजेशन देंगे आप? दस बारह देश भी, कंट्री भी आपने घूमा है, देखा है, क्या लगता है कि यहाँ के लिए Jharkhand के, आ, जल जंगल ज़मीन को जोड़ते हुए क्या विकास का रोड मैप हो सकता
आ, विकास होना चाहिए पूरा। वो दस बारह कंट्री घूमने के बाद जो मेरा अनुभव हुआ है कि आपने जितना आप यहाँ पर पूरी तरह से रोड मैप बना लीजिए, आपका आप कोई भी साइंस डेवलप नहीं किया है कि हमारा जो 79,700 इतना जो एकड़ ज़मीन है ना, हेक्टेयर ज़मीन है, और उसको आप खींच के बड़ा करने का साइंस डेवलप नहीं हुआ है। जो ज-, ज़मीन है वो आपका सीमित है, जो एग्रीकल्चर लैंड है उसको उतना आप सुरक्षित रख लीजिए, जंगल को सुरक्षित रख लीजिए, और उसके साथ जो आप इंडस्ट्री लगाने के लिए जितना ज़मीन माइनिंग के लिए आपने वेस्ट लैंड आज की तारीख में आप पड़ा हुआ है, एकड़ के एकड़ ज़मीन पड़ा हुआ है, उसी में आप इंडस्ट्रियल हब बनाइए, जहां पर कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है, जहां पर कोई जंगल नहीं कटेगा, जहां पर आपका कोई विरोध नहीं होगा, उन ज़मीन को आप उस लायक बना लीजिए। और जितना जो नदी जो मर चुका है, प्रदूषित हो चुका है, टेक्नोलॉजी इतना डेवलप किया है, साइंस का मतलब वही है, उन प्रदूषण मुक्त नदियों को आप प्रदूषण मुक्त बना लीजिए। और जितना कोयला है, जितना अभ्रक है, उसका भी आप रेट, रेट, रोड मैप बना लीजिए कि आपको मैंने पाँच साल में कितना निकालना है, दस साल में कितना निकालना है। आप एक ही बार में सबके साथ एमओयू कर लीजिएगा और पूरा खोखला करने का बात कीजिएगा तो Jharkhand का धरती ही नहीं बचेगा। तो आपको बैलेंस कीजिए, इंडस्ट्री में बैलेंस होना चाहिए।
है? बाईस, बाईस नई, आ, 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 खदानें अभी नीलाम होनी है, बड़ी बड़ी जल्द फिर से आप लोगों को जिंदा करने की कोशिश हो रही है, लगता है फिर से आंदोलन होगा, बहुत बड़े पैमाने पर लोग, अ, विस्थापित होने वाले हैं।
एक आप तो आप तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो विस्थापित हो गए हैं आपका पाँच करोड़ से ज़्यादा लोग विस्थापित हो गए हैं। आज इसीलिए लोग बोलते हैं उन पाँच करोड़ आबादी आज की तारीख में कहाँ है। और Jharkhand की बात हम करेंगे तो जहाँ पर आपका साठ प्रतिशत आदिवासी थे, आज की तारीख में दो हज़ार ग्यारह का सेंसस के आधार पर मात्र आज की तारीख में छब्बीस पॉइंट छब्बीस प्रतिशत दो, छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत आदिवासी हैं। अब ये आदिवासी अभी जो जनगणना होगा तो वो लोग छब्बीस से बाईस तेईस परसेंट में चले आएंगे, बाकी आबादी बढ़ेगी, आदिवासी खत्म होते जाएंगे, उनकी भाषा संस्कृति खत्म हो जाएगी, इतिहास खत्म हो जाएगा, तमाम चीज़, नदी पहाड़ सब खत्म हो जाएंगे। तो ये जो आप बोल रहे हैं कि हम लोगों को और तेज होना पड़ेगा, आज तो तमाम चीज़ें निजी हाथ में चली जा रही है। निजी हाथ में जाने के बाद आपका जो भी व्यवसाय करने के लिए आएगा तो वो अपना जितना पूंजी लगाएगा उससे दो गुना वो प्रॉफिट लेगा। और ये जो प्रॉफिट लेने वाली जो पीपीपी मोड है सभी जगह में लागू जब हो रहा है तो कल के दिन में यहाँ तो कल्याणकारी सरकार अब इस देश में कहाँ रहेगी, Jharkhand में कल्याणकारी राज कहाँ रहेगा। और यहाँ पर जो आज तक कल्याण की बात हो रही थी, आदिवासी कल्याण, दलित कल्याण, माइनॉरिटी कल्याण, वो कल्याण अब पूंजीवाद में और ये कैपिटलिस्टों की दुनिया में खत्म हो जाएगा।
तो बदलते वक्त, वक्त के साथ उसकी स्वरूप और सूरत भी बदल जाएगी। एक छोटा सा ब्रेक और ले लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, ब्रेक का वक्त हुआ है। आ, नसना नोडेन जिरो बोल लेंगे। ब्रेक टाइम में तंद्रा में प्यार अपे पे नेल कना the SOREN SHOW और the SOREN SHOW रे तिहिन Dayamani Barla मिनाया दिला गलमराव लहा से लगी। आप लोगों को विकास विरोधी कहा जाता है, क्या डेफिनेशन आप लोगों का विकास का डेफिनेशन वहाँ सत्ता के विकास के डेफिनेशन के साथ मैच नहीं करता?
हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट के असली हीरो हम लोग हैं। हम लोग सस्टेन की बात करते हैं, टिकाऊ विकास की बात करते हैं। असली कि हम लोग इस सृष्टि को जिंदा रखने, मानव सभ्यता को जिंदा रखने और लंबे समय तक हमारा जो अगला हम जो एंजॉय कर रहे हैं स्वस्थ हवा का, उस स्वस्थ हवा का, हरियाली का और ये जो स्वस्थ पानी का एंजॉय हमारे आने वाले पीढ़ी भी करे, ये हमारा ऐसा विकास चाहते हैं।
ऐसा विकास चाहते।
और ये इस पेंडेमिक काल में जो मैंने कह रहा, मैं बोल रही थी कि ऐसा विकास चाहिए जहां पर हमको जो प्रकृति ने दिया है बिना पैसा से, जंगल से हवा दिया है, पर्यावरण से हवा दिया है और हमारा जो जल स्रोत है उससे शुद्ध पानी दिया है, बिना पैसा चुकाए आज हम उसका सेवन कर रहे हैं और पूरा मानव सभ्यता के साथ पूरा सृष्टि जिंदा है। और यही आगे भी हमारा आने वाला पीढ़ी भी इसका एंजॉय करे तो इसमें गलत कहाँ। तो हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट और आने वाले पीढ़ी का सही विकास हो, उनको भी नई जीवन मिले, नई जिंदगी मिले, उनको भी जीने का अधिकार मिले, ये कल्पना और ये हम लोगों का सपना है। और जो देश को नष्ट करने वाली शक्तियां हैं, जो सिर्फ और सिर्फ पूंजी का खेल से अपना मुनाफा बनाना चाहते हैं, वो हम लोगों को देश विरोधी, विकास विरोधी कहते हैं। उससे हम लोगों को कोई मतलब नहीं है। हम लोग को इतना ही है कि देश कैसे बचेगा। देश के बहुत सारे लोग जो प्रकृति के साथ जुड़े हुए जो तबके हैं, मैं आदिवासियों की बात केवल नहीं कर रही है, यहाँ पर सांप सुचंदर से लेके यहाँ पर तमाम जो प, प, प्रकृति के साथ जो जिंदा रहने वाले, सारा सृष्टि जिंदा रहे और उनका विकास कैसे हो, विकास का मतलब ये है।
आ, चलिए अब थोड़ा राजनीति करते हैं, थोड़ी राजनीतिक बात करते हैं। राजनीति को आप किस नज़रिए से देखते हैं?
आज की तारीख में मैं इतने लंबे समय तक सामाजिक लाइन में रही, जिस जमीन को हम लोगों ने लड़ के बनाया, ये किया, बचाया, गांव को लड़ के बचाया, सारा चीज़ को लड़ के बचाया, और उसी को मैंने सरकार बदलती है तो आपने जो एमओयू की बात की, सरकार आती है, दूसरी सरकार आती है, फिर जाती है, वहाँ पर हमला करती है, अपना नीति बदलता है और बोलता है कि ये तो होना ही होना है और विकास करना है तो आदिवासियों को ख़त्म होना है, किसानों को ख़त्म होना है, समाज को ख़त्म होना पड़ेगा, उनको तो बलिदान देना ही पड़ेगा। अरे हम लोग तो अट्ठारह सौ सत्तावन से, सिद्धू कानू के समय से हम लोग अपना बलिदान देते देते देश को बचाने के लिए, राज को बचाने के लिए आज तक हम लोग बलिदान दे रहे हैं। तो अब आज की तारीख में, अब आज की तारीख में जो राजनीति की बात है, राजनीति को मैं अच्छी तरह से समझ गई हूँ।
राजनीति अच्छी जगह है, राजनीति से देश सेवा।
अब मेरे जैसा आदमी कहता है कि नहीं, मैं पूरी तरह से समाज की बात करने वाला, अब कहता है कि हमारे जैसा आदमी को विधानसभा में जाना चाहिए, लोकसभा में जाना चाहिए, जहां पर यहाँ के लोगों के लिए, भूमिपुत्रों के लिए, सृष्टि के लिए, जंगल के लिए, जमीन के लिए पॉलिसी बनता है, वहां पर हमारे जैसे लोगों को पॉलिसी बनाना चाहिए और जो पॉलिसी बनता है उसको पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना चाहिए। इसलिए कि 1908 में सीएनटी एक्ट बना, इंप्लीमेंट नहीं हुआ, पांचवीं अनुसूची बना, उनको अधिकार मिला, लेकिन यहाँ के लोगों को मैं उसका पालन नहीं हुआ। और यहाँ पर सीएनटी एक्ट बना, उसका पालन नहीं हुआ। तो जब तक विदाउट आपका पॉलिटिकल पावर आपको कौन इसको इम्प्लीमेंट करेगा। इसलिए अब मैं ये कहती हूँ कि राजनीति चीजों को विपक्ष का राजनीति को भी उस धारा में लेके जाना चाहिए कि राजनीति करेगा, जमीन की राजनीति करेगा, सभी जाति और समुदाय के को एक नजर में देखने की राज करेगा। तो ऐसा राजनीति होने की सिर्फ उनकी राजनीति हो रही है, जी में समाज में बांटने की राजनीति हो रही है और कारपोरेट घराने का गो बैठ के पूरे से देश नहीं बचता है, Jharkhand नहीं बच सकता है।
आपका राजनीतिक अनुभव कैसा रहा? आप चुनाव भी लड़ी,
आ, मैं चुनाव लड़ी, मुझको बहुत अच्छा लगा। 2014 में जब मैं पहली बार गई थी तो मैं देखने के लिए गई थी कि जब हमारे मंच में, जब मैं जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ते लड़ते जब मैं बड़ा मंच में रहती हूँ तो एक साथ दस हजार लोग ताली बजाते थे, पंद्रह हजार लोग ताली बजाते थे। जब मैं राजनीति में आई तो हर व्यक्ति का असली चेहरा मुझको समझ में आया कि कौन जंगल सही में बचाने वाला है, जमीन बचाने वाला है, कौन समुदाय के साथ है और किसको सिर्फ कुर्सी चाहिए। ये राजनीति में 2014 के बाद अभी जब मैं 2019 में भी शामिल हुई तब भी मैं राजनीतिक पार्टियों का अपना एजेंडा मुझको समझ में आया कि कौन किन किस एजेंडा के साथ चलने वाला है और कौन किस एजेंडा को किस के लिए केवल जीना चाहता है। ये तमाम चीज मुझको समझ में आया है, एक एक व्यक्ति का चेहरा मुझको समझ में आया। अब मुझको लगता है कि जिंदगी में मैंने सब कुछ लिया, सब कुछ हासिल किया। असली कि अब मैं बोलती हूँ कि राजनीति सब मतलब एक्टिविस्ट को करना चाहिए। जो एक्टिविस्ट है अगर वो कहता है कि राजनीति गंदा है तो मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि राज आपका है, समाज आपका है, और अगर आप गंदगी को साफ करना चाहते हैं तो गंदगी के मतलब ये सेप्टिक टैंक को साफ करना चाहते हैं तो आपको उतरना पड़ेगा और खोखर खोखर के आपको सब साफ करके उस महिला को फेंकना पड़ेगा, तब तो आपका समाज साफ होगा। तो राजनीति यही है, आपको राजनीति करना ही पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते हैं राजनीति गंदा है बोल के आप वहां से अपने को अपनी जिम्मेवारी जो समाज के लिए है, इस राज के लिए है और देश के लिए है, उससे बच नहीं सकते हैं।
कौन सी राजनीतिक दल अच्छी है जिससे आप राजनीति करना चाहेंगे?
राजनीतिक नहीं, राजनीतिक दल के कौन सी अच्छी है बुरी है तो मैं एक शब्द में नहीं कह सकती हूँ। दो मिनट अगर आपकी इजाजत हो तो मैं जरूर कह सकती हूँ कि अभी तक हम लोगों ने दो, मैंने दो हज़ार चौदह तक, दो हज़ार चौदह तक मैंने, आ, मैंने दोनों गवर्नमेंट को, केंद्र, केंद्रीय राजनीति में दोनों सरकार को मैं गाली देती रही। लेकिन 2014 के बाद मुझको लगा कि नहीं, कहीं ना कहीं ये दोनों बीजेपी और कांग्रेस में कहीं ना कहीं अंतर है। अंतर ये है कि हम लोग आज तक पंचानबे के बाद आज तक मेरे ऊपर देशद्रोह का केस नहीं हुआ, ठीक है ना। लेकिन जितने भी आंदोलन हम लोग किए 2014 के पहले हम लोग देशद्रोह का और राष्ट्र विरोधी का इंडियन पैनल कोड को मैंने भी बहुत पढ़ा, बहुत हम लोगों के ऊपर में 353 का केस हुआ, जेल में भी मैं 3 महीना रही आ, समाज के लिए। लेकिन मैंने एक सौ चौबीस ए को जो देशद्रोह का केस है कोयलकारों में लगते हुए नहीं देखी, नेतरहाट में लगते हुए नहीं देखी, और जितने भी हम लोगों ने आंदोलन किया किसी भी आंदोलनकारी के ऊपर में लगते हुए नहीं देखा। लेकिन 2014 के बाद जब खूंटी में पत्थलगड़ी के नाम पर यहाँ पर 250 ग्राम प्रधानों के ऊपर में देशद्रोह का केस हुआ और विशुद्ध रूप से 10 गांव, पूरे गांव के ऊपर में केस हुआ, तब मुझको तब हम लोगों को लगा कि नहीं, कांग्रेस की राजनीति और बीजेपी की राजनीति में कहीं ना कहीं जमीन और आसमान के भी अंतर है। असली कि हम मैं ये बात इसलिए मैं कह रही हूँ कि आज तक संसदों कई कानून कांग्रेस के समय में मतलब लाया गया लेकिन लागू नहीं किया गया। हो सकता है उस समय ये ऐसे, हाँ हाँ नहीं, मैंने आप जो बोल रहे हैं सीएनटी एक्ट लागू नहीं हुआ, सीएनटी एक्ट को आज भी लागू नहीं हुआ, सिक्स शेड्यूल फिफ्थ शेड्यूल को लागू नहीं हुआ।
ठीक वैसे ही जैसे सीएनटी एक्ट बना, एसपीटी एक्ट बना, लेकिन लागू नहीं हुआ। हाँ, प्रैक्टिकली यही कह सकते।
हाँ, लेकिन हम लोगों को तो ये बल मिला ना कि हम लोग 71 को कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, तो आप 50 आपका 21 को लागू नहीं कर सकते हैं, ये तो हम लोग बोलते रहे ना। लेकिन हम लोगों के ऊपर में देशद्रोह का केस नहीं लगा। और जिस तरह से आज के देश की संपत्तियां हर चीज़ पीपी मोड में नहीं लेके गई, तो निश्चित रूप से आज हम कहेंगे कि 2014 के बाद हम लोगों को जो सीखने का मौका मिला है वो यूपीए और एनडीए में अंतर है आज की तारीख में। हम लोग इसीलिए हम लोग कांग्रेस के साथ जितने भी जो पार्टियां हैं उनको इतने समय के लिए तो हम लोग अच्छे ही मान रहे हैं और उनके उनका हम लोग सपोर्ट भी करते हैं। आने वाले दिन में बताएगा।
2024, दो, 2024 में Dayamani Barla चुनाव लड़ेगी,
आ, अभी तक 2014 में भी मैंने अपनी इच्छा से नहीं लड़ा, 2019 में भी अपनी इच्छा से नहीं लड़ा, लोगों ने कहा आपको लड़ना है। 2024 में भी लोग कहेंगे कि नहीं आपको लड़ना है हमारे लिए, तो मैं बेईमानी नहीं करूंगी। बेईमानी इसलिए नहीं करूंगी कि जब राज संकट में है और राज संकट में है, देश संकट में है, ऐसे समय में अगर हमको लोग कहेंगे कि दीदी आपको जाना ही है, हार हारेंगे या तो जीतेंगे, अगर लोग कहेंगे कि आपको हम लोगों के लिए जाना है, दयामनी हर हालत में चुनाव लड़ेगी,
सेप्टिक टैंक में जाएगी।
बिल्कुल।
<laughs> आ, चलिए अब कार्यक्रम का आ, समापन हो रहा है। आ, एक एक होटल चलाती हैं आप, Jharkhand होटल के नाम से है, बड़ा मशहूर है आपका, आपकी दुकान का डुस्का, आ, और चाय भी बड़ी अच्छी बनती है। आपके आ, उस होटल आ, से क्या आप विधानसभा के अंदर तक पहुंच जाएंगे?
आ, विधानसभा के अंदर तक पहुंच सकूंगी नहीं सकूंगी ये तो नहीं जानती हूं, लेकिन मैं 96 में इस होटल को खोली हूं। आ, 96 में होटल को खोली हूं। पत्रकारिता में मतलब, आ, एक्टिव पत्रकारी, एक्टिविज्म कम लेखन का काम और आंदोलन का काम जहां तक आज तक का है, मैंने इसी आंदोलन से, इसी होटल से किया और इसी होटल ने इतना बड़ा बड़ा आंदोलन जीता है, ये मेरा सौभाग्य है। और आप लोगों का आशीर्वाद होगा तो विधानसभा के भीतर भी Jharkhand होटल जाएगा।
नहीं, मैं, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आ, मेरे ये सवाल का मैंने बड़ा आ, पेचीदा पूछा इसलिए कि आज पूंजीवाद का दौर है। एक छोटा सा होटल से की आमदनी से आप, आप अपनी आमदनी को झोंकते रहे आंदोलन में। आज तो बड़े-बड़े पैसे व करोड़पति लोग विधानसभा पहुंचते हैं।
हाँ, लोग अपनी सोच बदलेंगे। जिन राजनीतिक पार्टियों की बात है, अपनी सोच बदलेंगे। वो पूंजी व्यवस्था, पूंजीवाद की जो व्यवस्था है, वो करप्ट राजनीतिक व्यवस्था और लूट का तंत्र से अगर लोग अपना मानसिकता को थोड़ा सा पलटेंगे तो हमारा होटल हर हाल आंदोलन को जीता है तो विधानसभा भी जीतेगा।
चलिए, बहुत बहुत सुंदर जवाब और बहुत ही दृढ़ इच्छा शक्ति और विश्वास आपका, आ, मेरी शुभकामनाएं। तो नोडे बुन नेल किदिया, अंजोम किदिया Dayamani Barla मिटे हुडिंग होटल चलावदा और ना होटल रे आमदनी तेगी आया जीवन होय चलावदा और उना पैसा तेगी आंदोलन होय तिंगु कदा। विधानसभा चुनाव रे लड़ाई लेना बाय सफलता बाय नाम लेदा, मेनखान विश्वास मेना मिद दिन जरूर विधानसभा रिया या चुनाव रिया जीत हो उना होटल तेगी जीतवा। सानाम कथा बुन आंजम किदा, ले रिया आर दरकार बनुआ, मेनखान नुया होटल ते जरूर सेटेरोग पे, ओंडे अडी मौज डुस्का ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ आर चाय हों ओंडे ᱧᱩᱭ पे। तबे तिहिन दा सोरेन सोरेन उनग गे आपे खनी हताव दायक जोहार।